हाय दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे 10वीं कक्षा के विज्ञान का एक प्रकरण 8.3 लैंगिक जनन। तो हमने पहले भी जनन के बारे में पढ़ा है और इसके द्वारा अलग अलग जीव अपनी अगली पीढ़ी बनाते हैं और इन तरीकों को हम दो हिस्सों में भाग सकते हैं, लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन। और जो लैंगिक जनन होता है वो ज़्यादातर आपके ये फूल वाले पौधे और जो कि स्तनधारी जानवर होते हैं वो इसको करते हैं। स्तनधारी जानवर जैसे कि इंसान और बंदर। तो इस वीडियो में हम आगे और पढ़ेंगे लैंगिक जनन के बारे में। आज के वीडियो में हम देखेंगे लैंगिक जनन प्रणाली क्यों और पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन। पहले पहले बात करते हैं विभिन्नता की। विभिन्नता का मतलब होता है एक ही आबादी में उसके जानवरों में कुछ फर्क होना। ये फर्क उनके रंग के हो सकते हैं, उनके आकार के, या किसी भी ऐसी बात के जिससे दो जानवर एक ही आबादी के थोड़े अलग दिखाई दें। तो इस चित्र में दो तरह के कीड़े हैं, हरे वाले और भूरे वाले। तो अगर किसी पेड़ पे बैठे हुए हैं ये कीड़े और कोई जानवर आता है कीड़े खाने वाला, तो जो हरे वाले कीड़े हैं वो बच नहीं पाएंगे क्योंकि उनका रंग पेड़ के रंग से काफ़ी अलग है और वो जानवर को आसानी से दिख जाते हैं। लेकिन जो भूरे कीड़े हैं वो बच जाएंगे। आप सोच सकते हैं अगर यही कीड़े घास पे बैठे होते थे तो हरे वाले बच जाते थे ज़्यादातर और जो भूरे वाले हैं वो पकड़े जाते थे। तो सीधी बात यह है कि किसी भी आबादी में विभिन्नता होना ज़रूरी है। इससे किसी भी मांसभक्षी को सामना करने के लिए ज़्यादा हमारे पास मौका रहता है, ज़्यादा संभावना रहती है बचने की। इसलिए विभिन्नता एक काफ़ी अहम हिस्सा है किसी भी आबादी का, एक महत्वपूर्ण हिस्सा है आप बोल सकते हैं। और अगर हमारे पास कोई विभिन्न जाति है और उसको किसी मांसभक्षी से सामना होता है तो लगभग आधे बच जाते हैं विभिन्नता की वजह से, अलग होने की वजह से। उनके पास अलग अलग संभावनाएं रहती हैं बचने की या पकड़े जाने की। और अगर यही कोई हमारे पास जाति है जो अभिन्न है, जिसमें कुछ फर्क नहीं है, ज़्यादातर एक जैसे ही हैं सब कीड़े या सब जानवर, और किसी मांसभक्षी से उसका सामना होता है तो या तो सारे बच जाते हैं या कोई नहीं बचता। तो ये ख्याल अच्छा तो लगता है कि सारे बच सकते हैं, लेकिन कभी ऐसा भी आएगा मौका कि कोई नहीं बचेगा और उस वक्त पे पूरी आबादी हट जाएगी। इसीलिए वक्त के साथ साथ जिन भी आबादियों में विभिन्नता नहीं थी वो हटती गई, और लेकिन जिन आबादियों में थी विभिन्नता उनमें से थोड़े भी अगर बच गए तो वो आगे आ गए और विभिन्नता बढ़ती गई। इसलिए विभिन्नता काफ़ी अहम हिस्सा है हर आबादी का और काफ़ी फैली हुई भी है। ज़्यादातर आबादियों में विभिन्नता होती है।
लैंगिक जनन के द्वारा किसी भी आबादी की विभिन्नता बढ़ सकती है, क्योंकि लैंगिक जनन में दो अलग तरह के गुणसूत्र मिलकर या दो अलग तरह के डीएनए मिलकर एक नया डीएनए या गुणसूत्र बनाते हैं। तो जो नया प्राणी बनता है उसमें कुछ बातें एक प्राणी जैसी रहती हैं पिछले और कुछ बातें दूसरे जैसी रहती हैं। इसलिए जिन जानवरों में लैंगिक जनन पाया जाता है उनमें विभिन्नता ज़्यादा रहती है और उनको संभावना भी ज़्यादा मिलती है बाहर जंगल में बच पाने की, परेशानियों से निपट पाने की। और इस चित्र में जैसा कि दिखाया गया है कि इन मर्दों के पास कुछ बातें हैं, कुछ गुण हैं और इन औरतों के पास कुछ गुण हैं, और जो इनके बच्चे होते हैं उनमें वो दोनों गुणों की कुछ मिलावट रहती है। कोई भी एक बच्चा सिर्फ अपने पापा जैसा या सिर्फ अपनी माँ जैसा नहीं दिखता है। तो गुणसूत्रों की जो नकल होती है या जो डीएनए की नकल होती है हमारे शरीर में, वो इतनी ठीक तो होती है कि जीवन प्रक्रियाओं के निर्देश हमारे शरीर को पता चल जाते हैं। जो भी हमारी बहुत ही ज़रूरी बातें होती हैं ज़िंदगी के बारे में, जैसे कि हाथ कितने होने चाहिए प्राणी को या उसको सांसें कितनी देर में लेनी चाहिए, ऐसी बातें हमारे शरीर को पता चल जाती है लैंगिक जनन के वक्त पर। लेकिन कुछ छोटी छोटी बातें जैसे कि आंखों का रंग कैसा होगा या बालों का रंग कैसा होगा या चमड़ी का रंग कैसा होगा या लंबा कितना होगा आदमी, ये छोटी छोटी बातें बदल जाती हैं लैंगिक जनन के वक्त पर। और इस चित्र में आप देख सकते हैं कि ये जो चारों बिल्लियां हैं, आपको मेरी बात माननी पड़ेगी कि चारों बिल्लियां जो हैं वो एक माँ और एक पापा की ही हैं, लेकिन इनमें थोड़ी थोड़ी बातें अलग हैं। जैसे कि इनके बालों के रंग अलग हैं और इनके आप देखेंगे तो शक्ल का जो शेप है वो भी थोड़ा अलग है। तो ये छोटी छोटी बातें लैंगिक जनन के वक्त पर बदल जाती हैं जब हमारे गुणसूत्रों की नकल हो रही होती है। तो विभिन्नता और बदलाव किसी भी आबादी में काफ़ी धीरे धीरे आते हैं। इस तरह हर बदलाव बुरा या अच्छा किसी भी एक आदमी या एक लोग बहुत कम जानवरों में पाया जाता है और इसकी वजह से पूरी जनसंख्या को कोई भी खतरा नहीं रहता है किसी भी बुरे बदलाव से। जैसे कि आप सोच सकते हैं अगर एक दिन सारे कीड़े भूरे हैं और अगले दिन सारे कीड़े हरे हो गए तो खतरा रहेगा, क्योंकि सब पेड़ पे हैं भूरे होने की वजह से, और अगर सारे अचानक से हरे हो गए तो सब मर जाएंगे। लेकिन अगर एक कीड़ा हरा हुआ और उसको खा गई एक चिड़िया तो बाकी कीड़े अभी भी बचे हुए हैं। इसी तरह इंसानों में भी और बाकी जानवरों में भी और फूलों में, जिनके बारे में हम अभी पढ़ेंगे, उनमें ये विभिन्नता और बदलाव काफ़ी धीरे धीरे आते हैं एक एक फूल के साथ। लेकिन वक्त के साथ जिन फूलों में उपयोगी बदलाव आते हैं या फ़र्क आते हैं वो उनको प्रकृति मौका देती है, उसको प्राकृतिक चयन कहते हैं, और इसके द्वारा ये बदलाव और भी आम हो जाते हैं हमारी आबादी में। तो जो उपयोगी बदलाव हैं वो बढ़ जाते हैं और और लोगों में वो उपयोगी बदलाव आते रहते हैं। और ये चित्र है इंसानों के इंसानों में जो विभिन्नता आई, जो बदलाव आए वक्त के साथ, उसके बारे में। और ये पूरा बदलाव एक बंदर से एक इतना समझदार इंसान बनना कि वो अपने उपयोग की कुछ चीज़ें बना सकें, ये कंप्यूटर जैसी, ये काफ़ी धीरे था और कई साल लग गए थे हमको यहाँ तक पहुँचने में। ऐसे ही बाकी जानवरों में भी जो भी बदलाव आते हैं वो बहुत धीरे धीरे आते हैं। डीएनए और गुणसूत्रों की मौलिक संरचना बनाए रखने के लिए डीएनए की लंबाई और गुणसूत्रों की संख्या एक जैसी रहनी चाहिए हर प्राणी में। इन बातों से हमारे शरीर को काफ़ी ज़रूरी निर्देश मिलते हैं, जैसे कि आदमी को हाथ कितने होने चाहिए, किस दर से उसकी उम्र के साथ उसके शरीर को बढ़ना चाहिए और उसके सर पे कितने बाल होने चाहिए। ये बातें हमारे शरीर को पता चलती हैं मौलिक संरचना से डीएनए और गुणसूत्रों की। लेकिन हम ये सवाल उठता है कि अगर दो अलग प्राणियों का डीएनए या दो अलग प्राणियों के गुणसूत्र मिलकर एक नया गुणसूत्र बना रहे हैं तो उसकी संख्या दुगनी नहीं होनी चाहिए? नहीं। हमारे शरीर में कुछ खास कोशिकाएं होती हैं जिनकी गुणसूत्रों की संख्या बाकी कोशिकाओं के गुणसूत्रों की संख्या से आधी होती है और ये कोशिकाएं ही मिलकर लैंगिक जनन में हिस्सा लेती हैं। इन कोशिकाओं को हम कहते हैं युग्मक, और दो युग्मकों के मिलने से ही लैंगिक जनन मुमकिन है। तो आप इस चित्र में देख सकते हैं, ये वो आम कोशिका है जो हमारे शरीर में पाई जाती है, जिसमें ये आम संख्या है गुणसूत्रों की, और ये वो कोशिका है या वो युग्मक है जिससे लैंगिक जनन मुमकिन होता है, और इसमें आधी ही संख्या है गुणसूत्रों की। लैंगिक जनन के वक्त दो युग्मक मिलकर एक युग्मनज बनाते हैं। ये युग्मनज ही आगे चलकर वक्त के साथ एक पूरा प्राणी बन पाता है। लेकिन एक प्राणी बनने के लिए इस युग्मनज को बहुत सारी ऊर्जा की ज़रूरत होती है और ये ज़्यादातर ऊर्जा आती है एक युग्मक से। जो दो युग्मक मिले थे उनमें से एक युग्मक में से ही ये ज़्यादातर ऊर्जा आती है और उस युग्मक को हम बोलते हैं मादा युग्मक। और जो दूसरा ज़्यादा छोटा युग्मक रहता है उसको हम कहते हैं नर युग्मक, जिसमें अक्षिक मोतिशील होती है। अलग तरह के युग्मक होने की वजह से अलग तरह के युग्मक बनाने वाले अंगों की भी ज़रूरत होती है। इन अंगों को नाम दिया जाता है जनन अंग। ये चित्र पुष्पी पौधों के नर युग्मक बनाने वाले जनन अंग का है और ये चित्र मादा युग्मक बनाने वाले जनन अंग का है।
एंजियोस्पर्म्स या पुष्पी पौधों के जनन अंग उनके फूलों में होते हैं। पुंकेसर में नर युग्मक होता है और स्त्री केसर में मादा युग्मक होती है। पंखुड़ियां जनन अंगों को रक्षा करती है और परागण के घटकों को आकर्षित करती है। बहिर्जाल कली की रक्षा करता है जब तक वह खिल नहीं जाती। एक लिंगी पुष्पों में पुंकेसर और स्त्री केसर में से एक ही जनन अंग होता है। इसके उदाहरण हैं पपीता और तरबूज। तो ये जो चित्र में फूल है ये पपीते का है। उभयलैंगिक पुष्पों में दोनों जनन अंग होते हैं, पुंकेसर भी और स्त्री केसर भी। इनके उदाहरण हैं मुंढल और सरसों। और ये यहाँ पे एक मुंढल के पुष्प का चित्र है। तो अब बात करते हैं पुष्पी पौधों के जनन अंगों की। पहले बात करते हैं पुंकेसर की। ये नर युग्मक बनाने वाला जनन अंग है और इसके जो नर युग्मक रहते हैं वो इसके परागकणों में पाए जाते हैं। परागकण एक चिपचिपा चूरा होता है जिसमें आपके नर युग्मक यात्रा कर कर वो स्त्री केसर तक पहुंचते हैं। और जो स्त्री केसर होता है वो मादा युग्मक बनाने वाला जनन अंग है। इसके तीन हिस्से होते हैं, वर्तिकाग्र, वर्तिका लंबा सा हिस्सा जो कि बीच में होता है इसके, और अंडाशय। और ये जो आपका स्त्री केसर है ये फूलों के ठीक बीचों बीच पाया जाता है। अंडाशय में बीजांडें होती हैं और हर बीजांड में एक अंडकोशिक होती है। नर युग्मक और मादा युग्मक के मिलने से युग्मनज बनता है और इस प्राकृतिक घटना को हम कहते हैं निषेचन। तो यह एक चित्र है आपके परागकणों का, जो कि एक चिपचिपे से चूरा होते हैं। और जब एक उभयलैंगिक पौधे के पुंकेसर से उसके स्त्री केसर तक यात्रा करते हैं उसके ये परागकण, तो उसे हम स्वपरागण कहते हैं, यानी कि एक पौधे के अंदर ही परागकण का यात्रा हो गई। और पर परागण में एक फूल के पुंकेसर से उसके परागकण यात्रा करते हैं दूसरे फूल के स्त्री केसर तक। यह मुमकिन हो पाता है बाहरी मदद के द्वारा, और वो मदद हो सकती है आपके कीड़े या फिर पानी या हवा। कुछ छोटी चिड़ियाएं और तितलियां भी ये काम में मदद करती हैं। और एक बार अगर परागकण वार्तिकाग्र तक पहुंच जाता है तो उसके नर युग्मक को अंडाशय के मादा युग्मक तक मिलाने के लिए उसमें से एक नली निकलती है जो अंडाशय में जाकर मादा युग्मक से मिल जाती है। और जब ये नर युग्मक और मादा युग्मक मिलते हैं तो एक युग्मनज बनता है।
काफ़ी विभाजनों के बाद एक युग्मनज आपका भ्रूण बनता है और इस भ्रूण के ऊपर एक काफ़ी मजबूत खोली बनती है और इसके होने की वजह से आने वाले फल का बीज बनता है ये भ्रूण। और युग्मनज बनने के बाद, निषेचन होने के बाद जो अंडाशय है वो भी काफ़ी तेज़ी से पकता है और बढ़ता है और फूल के जो बाकी के अंग हैं जैसे कि पंखुड़ियाँ और वार्तिकाग्र, वो मुरझाकर फूल से अलग होते रहते हैं। जैसे कि आप इस चित्र में देख सकते हैं, ये एक फल बन रहा है इन फूलों से और वो फूल के टुकड़े मुरझाते जा रहे हैं। ये एक अमरूद के फूल का चित्र है। और बीजाणु से बने बीज में अगली पीढ़ी का भ्रूण होता है जो कि वक्त और साधनों के साथ एक अंकुर बन जाता है। इस प्राकृतिक घटना को हम अंकुरण कहते हैं। और इसी के साथ हमारा आज का विचार विमर्श खत्म होता है। आज हमने पढ़ा विभिन्नता और लैंगिक जनन का महत्व, पुष्पी पौधों के लैंगिक जनन के अंग और निषेचन और फूलों का निर्माण। उम्मीद है आपको ज़्यादातर बातें सही से समझ में आई होंगी। हमारे साथ पढ़ने के लिए धन्यवाद।